हेलो माय डियर फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त Rakesh अपने यूट्यूब चैनल challenge point में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही ख़ास वीडियो लेकर आया हूं। अक्सर मैं आप लोगों के लिए वीडियो टायर्स से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो लेकर आता रहता हूं दोस्तों, लेकिन ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ख़ास होगी क्योंकि इस वीडियो में आपको Bridgestone के टायर्स की UNCONDITIONAL WARRANTY के बारे में पूरी डिटेल में जानकारी दूंगा। अभी Bridgestone कंपनी ने सितंबर 2019 से ही अपने टायर्स में UNCONDITIONAL WARRANTY लाई ला दी है, लेकिन बहुत सारे अभी ऐसे हमारे दोस्त हैं, ऐसे हमारे कस्टमर्स हैं, ऐसे हमारे यूजर्स हैं जो UNCONDITIONAL WARRANTY के बारे में वाकिफ़ नहीं हैं, उनको जानकारी नहीं है। अगर उनका टायर किसी भी तरीके से डैमेज होता है, कटता है, फटता है, उन, उनको ना जानकारी होने की वजह से उनको बहुत लॉस सहना पड़ जाता है। लेकिन दोस्तों, आप ये वीडियो इन तक ज़रूर देखें क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। टायर से रिलेटेड जो भी आपको Bridgestone टायर से रिलेटेड जो भी आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है वो प्रॉब्लम आपको फेस नहीं करनी पड़ेगी। दोस्तों चलिए मैं अपने टॉपिक पर आता हूं और UNCONDITIONAL WARRANTY के बारे में आपको पूरी डिटेल में जानकारी दूंगा। दोस्तों मैं बताऊं, Bridgestone दुनिया का नंबर वन टायर ब्रांड है। Bridgestone कंपनी ने सितंबर 2019 से ही UNCONDITIONAL WARRANTY ला अपने टायर्स पर लाई है। UNCONDITIONAL WARRANTY का मतलब होता है अगर Bridgestone का टायर जो आप यूज करते हैं आपकी गलती से, किस्मत से या किसी ऑब्जेक्ट से टकरा कर, कोई कांच से, पत्थर से, शीशा से, सरिया से डैमेज हो जाता है, कट जाता है, फट जाता है या कोई अदर प्रॉब्लम आ जाती है, तो उस कंडीशन में भी कंपनी आपको चेंज करके नया टायर दे देती है। लेकिन इसका भी अपना एक प्रोसीजर है, इसका भी अपना एक सिस्टम है दोस्तों। अगर आप पूरी तरीके से इसका प्रोसीजर, इसका सिस्टम नहीं जानते हैं, आप में फटे हुए टायर का या डैमेज टायर का आप वारंटी नहीं ले पाइएगा। आइए मैं इसकी जानकारी दूं। जैसा कि कंपनी की जो UNCONDITIONAL WARRANTY की पॉलिसी होती है वो तीन साल की है और इसमें दो चीज़ें बहुत ही इम्पॉर्टेंट होती हैं। सबसे पहला कि तीन साल और जो है दूसरा है कि सिक्सटी परसेंट। अगर आपके टायर की रबड़ सिक्सटी परसेंट से अधिक तीन साल के अंदर घिस गई है दोस्तों, उस कंडीशन में भी कंपनी आपको UNCONDITIONAL WARRANTY नहीं देती है। और अगर आपका टायर सिक्सटी परसेंट के अंतर्गत, मतलब चालीस परसेंट भी रबड़ है, तब तक आपके टायर्स में UNCONDITIONAL WARRANTY लागू होती है। लेकिन UNCONDITIONAL WARRANTY के लिए आपको सबसे जो मस्ट होता है कि आप जो भी टायर परचेज करते हैं उस टायर का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। अगर आप कोई भी टायर Bridgestone का परचेज करते हैं उसका उस दुकानदार से अपने टायर्स का आपको रजिस्ट्रेशन ज़रूर करवाना पड़ेगा। उस जब आप टायर कोई परचेज करते हैं तो दुकानदार आपका नाम, मोबाइल नंबर, आपकी गाड़ी का गाड़ी नंबर, कंपनी का उसके पास अथराइज एप्लीकेशन होता है और उस एप्लीकेशन पे आपकी पूरी डिटेल सबमिट करके आपके टायर्स का रजिस्ट्रेशन कर देता है। जब रजिस्ट्रेशन आपके टायर का होता है तो वो आपको UNCONDITIONAL Warranty सर्टिफिकेट लिखित में, रिटर्न में आपके व्हाट्सएप नंबर पर जाती है। दोस्तों <clears throat> अगर आपको UNCONDITIONAL Warranty चाहिए, आप कोशिश यही करिए किसी भी अथराइज काउंटर से ही Bridgestone का टायर परचेज करिए, तभी आप UNCONDITIONAL Warranty के लिए एलिजिबल होंगे। अब दोस्तों होता क्या है कि अक्सर जब टायर हमारा डैमेज हो जाता है, कट जाता है या फट जाता है या किसी तरीके से कोई प्रॉब्लम आती है, अक्सर हम दु-, किस, जब दुकान पे जाते हैं तो वहाँ पर हमें ये बताया जाता है कि वहाँ पर भी एक बहुत बड़ा हमारे अंदर कन्फ्यूज़न होता है। आखिर में कंपनी ने हमें UNCONDITIONAL Warranty दिया है, लेकिन दुकानदार कहता है, जब गेज लगा कर नाप कर आपको बताता है, आपके नंबर पर मैसेज आता है, इसमें आपको इतना पैसा देना पड़ता है, तो हम बहुत ही वहाँ भी बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं। लगता है कि दुकानदार हमारे साथ गलत किया, लेकिन ऐसा नहीं दोस्तों। चाहे कंडीशनल वारंटी के अंतर्गत आपका टायर हो, चाहे UNCONDITIONAL Warranty के अंतर्गत आपका टायर आता हो, आपके टायर का जितना भी डिप्रिसिएशन होगा, जितनी भी घिसाई होगी, वो आपको ज़रूर देना पड़ेगा, क्योंकि ये टायर ट्रेड है, ये घिसने वाला आइटम है। जब आपका टायर आप यूज करते हैं, रोड कॉन्टेक्ट एरिया में आता है आपका टायर, उसमें आपका टायर घिसता है। दोस्तों टायर आपकी ही वजह से डैमेज हुआ है, कोई ऑब्जेक्ट से टकरा कर डैमेज हुआ है, उसमें कंपनी की कोई गलती नहीं होती है। फिर भी कंपनी अपने कस्टमर को सपोर्ट करने के लिए इतनी अच्छी पॉलिसी लाई है कि टायर डैमेज होने के बाद भी कम से कम ये समझिए कि आप में डिप्रिसिएशन काट के सोचिए, आपका टायर चार हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, बारह हज़ार, चौदह हज़ार, यहाँ तक कि फार्चूनर जैसे टायर्स की भी Bridgestone कंपनी UNCONDITIONAL Warranty देती है। इतने बड़े-बड़े टायर्स होते हैं, अठारह अठारह, बीस बीस हज़ार के नए नए टायर होते हैं, वो किसी ऑब्जेक्ट से टकरा कर डैमेज हो जाते हैं, कट जाते हैं, फट जाते हैं, फिर भी कंपनी हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार या डिप्रिसिएशन लेकर आपको नया टायर दे देती है। इससे बड़ी कोई खुशखबरी की बात नहीं हो सकती है। मार्केट में बहुत सारी ऐसी कंपनियां रन कर रही हैं जिनमें आप मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट की ही वारंटी लेने के लिए आप जाते हैं तो एक एक हफ्ता उनके सर्विस इंजीनियर चेक करते हैं, आपको एक एक हफ्ता वेट करना पड़ता है। Bridgestone कंपनी ने तो यहाँ तक आपको UNCONDITIONAL Warranty दी है, on the spot, on the spot आपको एक पल भी वेट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके टायर का रजिस्ट्रेशन है, कंपनी आपके टायर को आप किसी भी जगह से, किसी भी डीलर से आप परचेज करिए, ऑल ओवर इंडिया, आप किसी भी सिलेक्ट कर, जैसे सपोज that आपने कोई टायर दिल्ली में परचेज किया, आपकी गाड़ी गोंडा, बस्ती, बहराइच, नोएडा, फैज़ाबाद, तेलंगाना कहीं पर भी है, किसी भी स्टेट में है, किसी भी हिंदुस्तान के किसी भी ज़िले में है, वहाँ पर भी अगर आपका टायर डैमेज हो गया, अगर आप UNCONDITIONAL Warranty के अंदर रजिस्टर्ड हैं, आपका रजिस्ट्रेशन हुआ है, उस स्टेट या उस ज़िले डिस्ट्रिक्ट में भी जाकर आप अपने टायर्स का UNCONDITIONAL Warranty on the spot ले सकते हैं। आपको कोई मना नहीं करेगा क्योंकि ये कंपनी की पॉलिसी है। दोस्तों, Bridgestone ये हिंदुस्तान ही नहीं दुनिया का नंबर वन टायर ब्रांड है। Bridgestone जैसी कंपनी ने अपने टायर्स पर UNCONDITIONAL Warranty दिया है। दोस्तों, Bridgestone आप यूज करिए। Bridgestone की रनिंग लाइफ भी सबसे अधिक होती है, एक एक लाख सवा सौ लाख किलोमीटर टायर चल जाते हैं, ड्यूरेबल होते हैं, कंफर्टेबल होते हैं। इनकी life, running life, comfort, durability सबसे अधिक सबसे अच्छी होती है। दोस्तों, ये है कि आपका मार्केट में अदर टायर से थोड़ा सा ये लगता है कि कॉस्टली है, लेकिन अगर आप सही तरीके से इसको जज करिएगा आपको ये बिल्कुल भी कॉस्टली भी नहीं पड़ेगा, क्योंकि आप कोई सस्ता टायर परचेज़ करते हैं जिसकी रनिंग लाइफ तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, चालीस हज़ार होती है। Bridgestone टायर्स की लाइफ लगभग जो है आप में सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार, लाख लाख, सौ सौ लाख, फार्चूनर जैसी गाड़ियों में एक एक लाख किलोमीटर टायर चल जाते हैं। दोस्तों, Bridgestone टायर की वारंटी से रिलेटेड अगर आपको कोई क्वेरी हो, हाँ मैं एक और मेरे माइंड में अभी ये बात आ गई, मैं एक आपको और बहुत बड़ी जानकारी दे दूँ कि जो टायर आपकी गाड़ी के साथ लगकर आते हैं वो उनको O E M fitment tyre बोलते हैं। और आज भी Bridgestone कंपनी ने O E M fitment tyre पर, मतलब ओरिजिनल इक्विपमेंट फिटिंग टायर्स पर UNCONDITIONAL Warranty नहीं दी है। ये कंपनी की अपनी पॉलिसी है दोस्तों। कंपनी अगर आपका गाड़ी के साथ का कोई भी टायर कटता है, फटता है, डैमेज होता है, उसमें कंपनी किसी तरह से कोई वारंटी नहीं देती। हाँ, उस पर वारंटी होती है बट मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट की। मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट मतलब आपका टायर एयर बल्ज ले लिया हो, उसकी रबड़ क्रैक हो गई हो या तार आपका निकल आया हो। अब एक और भी कंपनी के पास टायर है जो इकोपिया सीरीज़ बोलते हैं, उस टायर पर भी कंपनी की कोई वारंटी नहीं। अगर इकोपिया सीरीज़ का कोई भी टायर डैमेज होता है, कंपनी आज भी उस पर कोई वारंटी नहीं देती है। आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, एक और भी टायर है कंपनी का जो दो सौ पंद्रह ऑब्लिक पचपन आर सत्रह साइज़ का होता है, उस टायर पर भी कंपनी ने अभी तक कोई वारंटी नहीं दी है। दोस्तों, इकोपिया सीरीज़ हो गया दो सौ पंद्रह पचपन सत्रह एक टायर हो गया आपका साइज़, और जो ओ ई एम फिटमेंट है गाड़ियों के साथ लग कर आता है उस पर भी कंपनी की कोई वारंटी नहीं होती है। दोस्तों, मैं इसलिए आपको बता दूँ क्योंकि बहुत सारे ऐसे कस्टमर्स हैं, मेरे पास बहुत सारी कॉल्स आती हैं जो गाड़ियों के साथ टायर लगे होते हैं, उनकी कॉल आती है, सर ये बताइए हमारी गाड़ी में अभी बहुत हमारी नई गाड़ी है, चार हज़ार चली है, दो हज़ार चली है, पंद्रह सौ किलोमीटर चली है, टायर हमारा फट गया है, इसका क्लेम कैसे करें? तो उनके लिए बस यही है कि दोस्तों उन टायर्स पर अभी भी कंपनी ऐसी कोई पॉलिसी नहीं लाई है ओ ई एम फिटमेंट के लिए, इसलिए उन टायरों का क्लेम UNCONDITIONAL Warranty के अंतर्गत नहीं होगा। दोस्तों, और सबसे बड़ी मैं बात आपको बताऊं, देखिए टायर है, जैसे हम हर चीज़ के रख रखाव का ध्यान देते हैं और जिन किसी चीज़ का भी हम केयर करते हैं उससे हमारी उसे ज़्यादा चलने की हमारी उम्मीदें होती हैं, उसी तरीके से सेम हमारा टायर भी है। अगर हम अपने टायर के रख रखाव का जितना ही अधिक ध्यान देंगे उतना ही अधिक हमारा टायर हमें अच्छी लाइफ देगा, उतनी ही अच्छी हमें उससे परफॉर्मेंस मिलेगी, उतनी ही अधिक हमें लाइफ मिलेगी। अब टायर के रख रखाव का अगर हम बात करें, टायर के रख रखाव का मतलब है आप अगर टायर लगवाते हैं या आप कोई गाड़ी यूज कर रहे हैं, आपको अपनी अपने गाड़ी का व्हील अलाइनमेंट, व्हील बैलेंसिंग, आपके टायर्स में नाइट्रोजन एयर, ये सारी चीज़ें हमेशा ध्यान देनी है। हर पाँच हज़ार किलोमीटर पे आपकी गाड़ी का कम से कम एक वन एक बार अलाइनमेंट हो जाना चाहिए और कम से कम आपका पाँच से दस हज़ार किलोमीटर के अंतर्गत आपके चारों व्हील का बैलेंसिंग हो जाना चाहिए। आपके कोशिश ये करिए कि आपके टायर्स में नाइट्रोजन एयर का यूज़ करिए। अगर दोस्तों आप अपने टायर्स में अलाइनमेंट, बैलेंसिंग, नाइट्रोजन एयर अपने टायर के रख रखाव का पूरी तरीके से केयर करते हैं, ध्यान देते हैं, तो आपके टायर्स की रनिंग लाइफ आपकी उम्मीद से बहुत ज़्यादा मिलेगा। अगर आप जिस टायर की रनिंग लाइफ की उम्मीद करते हैं कि टायर हमारा दस हज़ार चलेगा, हमारा टायर चालीस हज़ार चलेगा, पैंतालीस हज़ार, मैं <clears throat> मैं आपको जो है आश्वासन देता हूँ, गारंटी देता हूँ, वो टायर अगर आपके अपनी गाड़ी का आप अलाइनमेंट, बैलेंसिंग, रख रखाव का पूरी तरीके से ध्यान देते हैं, वही टायर जो चालीस हज़ार पचास हज़ार चलने वाले हैं, वो टायर आपको जो है सत्तर सत्तर अस्सी अस्सी हज़ार किलोमीटर की रनिंग लाइफ देंगे। दोस्तों, मैं आपका दोस्त Rakesh, आप सबके लिए बहुत सारी वीडियोज़ अभी मेरे यूट्यूब चैनल पर अपलोड भी हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम पर भी हैं। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हो, मेरे पेज को फॉलो ज़रूर करिए। अगर आप मुझे यूट्यूब पर दे, देख रहे हो, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर मेरी वीडियो पसंद आए उसे लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और अपने दोस्तों को जो है शेयर करना ना भूलिए। दोस्तों, अगर आपको Bridgestone टायर से रिलेटेड किसी भी तरह से कोई क्वेरी करनी हो, किसी भी तरीके से आपके अंदर कोई कन्फ्यूज़न हो, आप मेरा ये you WhatsApp number है eight three one eight seven one eight two two zero, आप मुझसे कांटेक्ट बेझिझक कर सकते हैं। कंपनी पॉलिसी के अंतर्गत जो भी लीगल तरीके से जो भी सही होगा, मैं आपकी पूरी की पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों, thank you so much.